हेलो एवरीवन, मैं हूं CMA S.S. Pani। आज हम डिस्कस करेंगे जब भी हम कोई गुड्स इंपोर्ट करते हैं उस वो डैमेज हो जाता है या डिटोरिएटेड हो जाता है, वो टाइम में ड्यूटी टोटल देना नहीं पड़ेगा, हमको कुछ अबेटमेंट मिलेगा, कुछ ड्यूटी में हमको छूट मिलेगा। वो कौन सा कंडीशन में मिलेगा वो बारे में आज हम डिस्कस करते हैं। ये जो डैमेज हुआ है कब हुआ है, टाइमिंग हमारा डैमेज कब हुआ है, गुड्स डैमेज और deteriorated any time before और during unloading of goods in India. वो टाइम में अगर हमारा डैमेज हुआ, अगर कोई इंपोर्टेड गुड्स है तब कब डैमेज हुआ है, डैमेज आफ्टर अनलोडिंग, पहले ये एनी टाइम बिफोर और ड्यूरिंग अनलोडिंग ऑफ गुड्स अगर इन इंडिया होता है, वो ये जो सेक्शन 22 अबेटमेंट उसका मिलेगा, उसका ऊपर मिलेगा। अगर इंपोर्टेड गुड्स है, इंपोर्टेड गुड्स में जब अनलोडिंग हो चुका है इंडिया में, after unloading in India but before inspection by custom, unloading हो चुका है लेकिन वो कस्टम ऑफिशियल उसको इंस्पेक्शन नहीं किए, वो बीच में अगर हमारा इंपोर्टेड गुड्स में कोई डैमेज हुआ है ऑन अकाउंट ऑफ एक्सीडेंट, लेकिन वो केस में भी वो सेक्शन 22 में हमको अबेटमेंट मिलेगा। लेकिन ये जो डैमेज हुआ वो विलफुल एक्ट, मतलब कोई जानबूझ के उसमें डैमेज किया, नेग्लिजेंस से हुआ इंपोर्टर का, डिफॉल्ट से इंपोर्टर का हुआ, उस इंपोर्टर ही उसका या उसका एम्प्लॉय का नेग्लिजेंस या उसका एजेंट का नेग्लिजेंस, वो केस ये कवर नहीं होगा सेक्शन 22 में। तो जो इंपोर्टेड गुड्स आया है, तो अगर अनलोडिंग होने का बाद इंडिया में बिफोर इंस्पेक्शन भी डैमेज होता है ऑन अकाउंट ऑफ एक्सीडेंट, तब ये सेक्शन 22 एप्लीकेबल होगा, हमको मिलेगा ड्यूटी का ऊपर हमको कुछ छूट मिलेगा, टोटल ड्यूटी देना नहीं पड़ेगा। और तीसरा केस में अगर कोई वेयर हाउस गुड्स है, गुड्स हमारा वेयर हाउस में है, तो वो केस में any time before clearance for home consumption, अगर कोई डैमेज हुआ है on account of any accident, तो वो केस में भी ये सेक्शन 22 में हमको उसका ऊपर बेनिफिट मिलेगा, हमको जो, जो ड्यूटी देना था उसमें से हमको अबेटमेंट मिलेगा। लेकिन ये केस में भी वेयर हाउस गुड्स का केस में भी ये कोई विलफुल एक्ट जानबूझ के कोई कर रहा है, नेग्लिजेंस से हो रहा है, जो, जो ये उसका एम्प्लॉय का हो, एजेंट का हो, अगर कोई जानबूझ के कर रहा है तो वो केस में वो, वो डैमेज इसमें कवर नहीं है। अगर कोई एक्सीडेंट से हो रहा है वेयर हाउस गुड्स में भी, जब before clearance for home consumption, वो भी ये, ये जो सेक्शन 22 में वो ये तीन कंडीशन में सेक्शन 22 में हमको अबेटमेंट मिलेगा, वो कवर होगा अंडर सेक्शन 22। अभी हम कहाँ कब डैमेज होने से सेक्शन 22 एप्लीकेबल होगा वो डिस्कस किए। अभी कैसे देना है वो डिस्कस करते हैं, कितना देना है, कितना अबेटमेंट मिलेगा वो बारे में डिस्कस करते हैं।
सपोज हम एक एग्जांपल लेते हैं, suppose value of goods before damage, damage होने से पहले जो गुड्स हम इंपोर्ट किए थे उसका वैल्यू वन लाख था। Value of damage goods, damage होने का बाद वो गुड्स का वैल्यू रह गया twenty five thousand. Duty amount on goods before damage, ये जो वन लाख का हमारा जो गुड्स था जो हम इंपोर्ट किए थे, जो अच्छा गुड्स अगर वो डैमेज नहीं होने से जो वैल्यू था वन लाख, उसका ऊपर हमको देना पड़ता था। सपोज ड्यूटी, custom duty हमको ट्वेंटी थाउजेंड देना है। अभी गुड्स हमारा डैमेज हो गया तो अबेटमेंट कितना मिलेगा, कितना हमको पेमेंट करना पड़ेगा, उसका जो फॉर्मूला है वो हमको देखना पड़ेगा कितना, ये जो वैल्यू में कितना परसेंटेज उसका डैमेज हो गया उतना परसेंटेज हमको अबेटमेंट मिलेगा, बैलेंस का ऊपर हमको देना पड़ेगा, custom duty देना पड़ेगा। अभी अगर आप वैल्यू ऑफ डैमेज गुड्स कितना ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और जो गुड्स कितना है, जो बिफोर डैमेज कितना है वन लाख है, तो ये जो कितना परसेंटेज हमारा वैल्यू रह गया twenty five, twenty five thousand into twenty five thousand, sorry twenty five thousand divided by one lakh into hundred, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट हमारा जो ओरिजिनल गुड्स का जो वैल्यू अभी ट्वेंटी फाइव परसेंट तक रह गया है। तो ये हिसाब से जो ड्यूटी भी हमको जो पेमेंट करना था उसका हमको twenty five percent, twenty five percent ही पेमेंट करना पड़ेगा। जो डैमेज हो गया सेवन, अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट हमारा वैल्यू ऑफ गुड्स रहा तो डैमेज कितना हो गया सेवेंटी फाइव परसेंट, जितना परसेंट डैमेज हो गया वो अबेटमेंट मिल जाएगा। जो परसेंटेज हमारा डैमेज गुड्स का बच गया है उतना परसेंट ही हमको टैक्स देना पड़ेगा, ड्यूटी देना पड़ेगा। तो क्योंकि ये केस में value of damage goods to value of जो गुड्स बिफोर डैमेज twenty five percent है, ट्वेंटी फाइव परसेंट गुड्स बच गया है, तो जो ड्यूटी हमको देना था ट्वेंटी थाउजेंड उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट हमको पेमेंट करना पड़ेगा ड्यूटी। सेवेंटी फाइव परसेंट का अबेटमेंट मिल जाएगा, ओनली ट्वेंटी फाइव परसेंट हमको पेमेंट करना पड़ेगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये केस में फाइव थाउजेंड रुपीज हमको पेमेंट करना पड़ेगा। तो कैसे हमको ड्यूटी देना है, कैसे कैलकुलेट करना है वो बारे में डिस्कस किए, क्योंकि जो वैल्यू ऑफ डैमेज गुड्स जितना है, जो before value of before damage से जो वैल्यू है गुड्स का, उसका जो परसेंटेज का हिसाब से ड्यूटी भी हमको पेमेंट करना पड़ेगा। अभी ये जो डैमेज वैल्यू, डैमेज गुड्स का वैल्यू कैसे आप अराइव करेंगे, ये जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हम अराइव, ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड कैसे अराइव होगा वो भी बताया गया ये सेक्शन ट्वेंटी टू में, वो भी बताएगा कैसे होगा। Value ascertained by proper officer, ये जो डैमेज गुड्स का वैल्यू प्रॉपर ऑफिसर वो असर्टन करेगा, प्रॉपर ऑफिसर ऑफ कस्टम। तो अगर प्रॉपर ऑफिसर कस्टम का वो वैल्यू वो असर्टन करेगा, और अगर वो वैल्यू असर्टन नहीं कर रहा है या वैल्यू उसमें हम राजी नहीं है, और either value ascertain by proper officer वो मानना पड़ेगा, और अगर नहीं वो मान रहे हैं या उसमें हम बोल रहे हैं नहीं ये उसमें प्रॉपर ऑफिसर जो वैल्यू असर्टन कर रहे हैं उसमें हम राजी नहीं है, इंपोर्टर राजी नहीं है, तो वो केस में सेकेंड केस में क्या होगा, और सेल प्रोसीड, वो डैमेज गुड को बेच दिया जाएगा।
वो डैमेज गुड्स को प्रॉपर ऑफिसर, कस्टम ऑफिसर उसको बेच देगा बाई पब्लिक ऑक्शन और any other manner agreed by the importer. तो आइदर वैल्यू असर्टेन करेगा जो प्रॉपर ऑफिसर, वो बेसिस पे होगा। अगर वो नहीं हो रहा है, दो मेथड है, value ascertain by proper officer वो एक मेथड है, नहीं तो सेकंड मेथड है सेल्स प्रोसीड, वो डैमेज गुड को बेच दिया जाएगा, जो पैसा आएगा, जो सेल्स प्रोसीड होगा उसको माना जाएगा value of the damage goods. तो ये दो मेथड में हमको value of the damage goods ascertain करना होगा। ये जो वैल्यू ऑफ डैमेज गुड्स जितना आएगा वो हमारा बिफोर, बिफोर डैमेज जो वैल्यू ऑफ गुड्स का कितना परसेंटेज, वो बेसिस के हमको ड्यूटी पेमेंट करना पड़ेगा। तो जब भी हमारा कोई गुड्स डैमेज हो जाता है या ये डिटोरिएट हो जाता है तो वो केस में ड्यूटी ऐसे ये जो फॉर्मूला हिसाब से अभी जो डिस्कस किए हमको पेमेंट करना पड़ेगा। अगर मेरा video आपको पसंद आया, video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा channel को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.